बस आगई है हमारी चलो बस आगई चलो चलो बड़ा शादी में जा रहे होंगे नहीं शादी मारेगा तो नहीं मारेगा पीछे की छत है यह उपर की ऐसे होती है प्याज है रहे हाँ नीचे से दिख रहे प्याज है यहाँ वाला घर है यहाँ पर कपड़े सुख रहे हैं प्यड़ पेड़ पे दोस्तों स्वागत है आपका हमारे फिर से एक नए व्लोग में जा दी हूँ अपने माई के और सुबह के बज़ रहे हैं और हम इतनी सुबह सुबह जा रहे हैं क्योंकि बस जो है यहाँ सुबह 6 बज़े आती हैं तो इसलिए हम जल्दी जा रहे हैं और तेजस के पापा ज दिखाती हूं कैसा हो रहा है इतना थंडा मौसम हो रहा है ना स्वेटर पैन रखी है हमने मैं आपको इदर साव दिखाती पहले कितना मौस्त व्यूव है सुबह सुबह इतना कुवरा और का सुबह 6 बज़े इतनी ठंड भी हो रही है और मई के महिने में ऐसा लग रहा है आप नौम्बर दिसंबर का टाइम चल रहा हूं पैसा वी हम तो इदर से जा रहे है ठी नीचे सडक आएगी वहां बस आएगी देखते आ खुसड़े का टाइम है बस का है बसselves बच जाईगी वहां हू मोहां और बेट करेंगे पहले तो देखते हैं आती लोग और विए शह तीरू बजेशे बाएंट बता रखका वैसे आंघ जाएगी क्योंकि हमें यहां से यहां से गाड़ी और अबी तो आगे और भी देखो कच्छी सड़के और इसमें बस चलती है सब चलती है इसमें तरक तक भी जाता है इसमें और मौसम बादल देखो वाव कुछ भी निए दिख रहा है सामने तो पड़ कोई गाउं दिखी नीड़ दूर दूर तक हो कि बाइक लेक बाइक लेगे जाए है मौना के जाने कुछ ना तेरा है Alla diye अब आख भी दिखिए निए भी कुछ भी नी दिख रहा है नीचे । यहां तो खेत है सब खेत है और यहां पर लोग सुब्स पांच वज़े उड़ाते च्छै बज़े तो बस सब काम करने के लिए चले जाते गाए भैस बकरी बस गहां में यही काम है जो नीचे भी एक गाउँ है हुं घर है वो नीचे गाउँ नहीं याई गरिया ना सिखेइव भागा सारा हां सब एक ही गाउँ होंगे जहाँ वो दें उसलाई गाउ में वैसे मौसन तो ठीक है गजब है एसे इस मौसन में में गूंना ना बहुत अच्छा है लेकिन ज्यादा गर्मी में में वेकार है दर गाउना ना इस टाइम ठीक है देखो कुछ भी नहीं दिख रहा दूदला दूदला चारो तरफ कि अब कि वाज का वैसे से होते हैं वाओ या बस अभी तक आई नहीं है तता हम पैदल पैदल ही जा रहे है जाना है अभी सड़क सड़क जा रहे है कि अब कि अब कर दो कि अब कर दो कि यह वाला दास्ता देखो रास्ते देखो किते कच्चे हैं पता नहीं लोग कैसे बाइक है आदत हो जाती ने उनको गाड़ी बाइक चलाने की इसलिए उनको थोड़ा इतना वह डर नहीं लगता उपर देखो दूप आने की थोड़ी बहुत संभावना है अब कहा कि आगवा जी इए में और यदर तो चार हो तरफ कोरही हो रखा है मैं घेद हम लिकी बाई एक में बस आगे यह हमारी मैं चलो बस आगी चलो चलो बेटतें आ से बहुत लेट खाली और पड़ी है पूरी की पूरी ये रामनागर तक जाएगी दुखाने फेले हम कुछ ले रहे हैं रहां से पर चलते हैं नीचे की तरह वह नीचे गेट है वहां से नीचे का जाने का रास्ता है फिर दुकान पे गई थी दुकान बंद है नीचे तरफ चलते हैं वहां तो मिला नहीं और थंड से तो बहुत बुरा हाल है यहां से धूर से दूर तो नीचे जाते वक्त तरह नी पता चलेगा आते वक्त बुरी हालात होगी बस एक ना यार दो तक तो होगा दो चड़ाई उपर से और मौसम बहुत ठंड लग रहे है जोबर दस्त सही है यहां पर देखो यह रहा मंदिर यह अभी नया बना है यहां पर है हां है यह मेहो यह मेहो यह लेकिन यह कच्चे हो रहे है इसको जब पकते तो बहुत मीठे होते हैं आज लोगों ने देखो खेत क्या लगा रखे होंगे आजकल खेत में अब ज़्याइब यह नहीं पता नहीं मेरे हां मिर्ची है मिर्च लगा रखी है दर हां मिर्च तो महेंगी बिखती होगी अ वह तीक्की वाली लाल सब्सक्राइब देखो जा रहे हैं जादी में जा रहे होंगे नहीं मारेगा तो नहीं मारेगा था हनेड़ी यह हमारे गाओ हनेड़ी लोग अभी हम उपड़ से आए हो वहां से अभी और नीचे जाना है चलो मौसम ठी आप सही हो रहा है मल्ला कोटली की तरफ पहुझी है बच्चे स्कूल जा रहे है यह अभी तो मल्ला कोटली आया है अभी हमारा घर नहीं आया है वह तो नीचे है यह पीछे यह घर के पीछे का वह है पीछे की छत है यह उपर की ऐसे होती है यहां तो नीचे जाता है ताकि वहां रुका ना रहे इसलिए ऐसे बनाए होते है बारिश ज्याज़ा होती है ताकि पानी ऐसे अटका ना रहे नीचे की तरफ आ जाए इसलिए ऐसे है यह देखो यह क्या लगा रखे होंगे इसमें मिर्ची मिर्ची यह भी मिर्च है यह गाउं भी बड़ा है वैसे ओपर मल्ला कोटली भी लोगों की पूजा हो रही है देखो केरे घर है सामने स्कूल और यहाँ अगर आने वाला है चलो चलते हैं वह रहा नीचे गाउं ऑदो पूरामा। यह लहां गाउं देखो सीधी नूमा खेट है सब वाव इस खेट देख नहुंद। idle कह सामने ल के रहा के ऊब गांसे साथर मिर्ची लगी है हैि क'. ने हैं है ん資 और यह सारे प्याज हैं रहा पता यह लगा रखे यह जवाइन है और यह देखो यह बोलते हैं इसको तीमिल यह तीमिल है अब गाव में सारे फ्रूट्स कच्चे कच्चे हो रहे हैं चलो अब हमारा घर आने ही वाला है अब हम पहुंस तो गए है तल्ला कोटली थोड़ा सावर जो जाते वक्त होगा ना फिर इदर तो आम आम के पेड़ी दर बहुत मिलेंगे आपको बहुत है इदर देखो यह पूरा ब्रगी चामो का है देखो इदर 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 इस तरफ चलो हाँ नहीं नहीं अरे अभी नीचे है मैं बता दूंगे अभी चलो इस तरफ चलो सुआ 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 लुक्त हे नहीं वाले हैं फ्दा घर आने वाला है हम तो पोंचने वाले हैं यह वाला नीचे घर जो है हां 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 हम घर की तरफ जा रहे हो एन यह किस चीच का पेड़ होगा पूछ ऐग आईडिया वाला और यह वाह यह तेजपत्ते का पेड़ देखो उसकी खुश्बू भी आ रही है देखो इसको ले चलेंगे क्या थोड़ा ले चलेंगे घर के लिए अजो तेजपत्ता यह घर के लिए ले चलेंगे सुखा देंगे सब्सक्राइब करें अब महां से निकल गए है उपर की तरफ जा रहे हैं और आदे रास्ते तक चाची आई थी छोड़ने के लिए अब जा रहे हैं घर की तरफ और उपर चड़ने में बहुत ज्यादा सास फूल गी है अभी तो कि अच्छा कि प्यास लग रही है पानी पी लेता है बहुत ज़्यादा उंपर तकान होगी हुआ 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 कि निकल गई है आप दिखेगा साफ सुबा तो सब दुनला दुनला दिख रहा था आप साफ दिख रहा है कि यहां पर सीड़ी नुमा खेद भी है पेड़ पे यह देखो इधर शौक चड़ रहा है याद आ रही है अब आगी कहां जारे हो पेड़ ऐसे ओ ठीक भी है चड़ भी जाए इंसान जब वह स्ट्रेट रहा हुआ पहले लगता पेड़ पेड़ चड़ते रहते थे तो इसको पेड़ पर चड़ा होगे अब इत्ती दूर से वह देखो उपर वाले से नीचे वाले गाउं से इत्ती दूर से पेड़ लाएं बहुत ज्यादा चड़ाई है हां कि एकरिस में रही है रहा सोगती बंदा देखो किता बड़ा गाउँ है हां हां को नन दूरेपयो वीडियो को यहीं करती हूँ और मैं आपको मिलती हूँ आप अवलु कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना और लाइक एंद सब्सक्राइब जरूर करना अगर इसे चैनल पर नहीं हो तो बाई फ्रेंड्स